मारो नाम वेदा, उपनाम, दर्जा, पहचान सब पैर रतलवा।
हमें एक ट्रेनिंग दी जाती है कि सच और सबूत तय करता है।
जानिए इस वीडियो के माध्यम से दंगल फिल्म की रिव्यू और हिंदी में कहानी और आप फिल्म को कहां पर देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ आप बने रहिए, हम आप लोगों को बताते हैं। आप लोगों को बता दें दंगल एक पिता के सपने और जिद का जो कि साकार होना है और हालांकि कई बार वह बेटियों की जो कि सेहत के लिए जो कि हानिकारक बापू लगता है, मगर वह उन्हें जो कि जो कि ऊंचे मुकाम तक पहुँच ही जो कि मानता है। और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बुनावट में ऐसी है कि जब वह बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थिति दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कनें डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ण जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरों रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जो लैस को जो कि संपृक्त राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है, जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संप्रत इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रशिक्षित करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थाई मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज़ होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती हैं, जहां वो लड़कों को हराती हैं।
और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मैच जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम चैम जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्रमंडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और यह जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था। और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेजोन प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बनावट में ऐसी है कि जब वो बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थित दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कनें डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ण जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। यहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं। और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरों रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोल्लास को जो कि संपीड़ित राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं। और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रशिक्षित करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती है, जहां वो लड़कों को हराती है। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मैच जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम, जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम, चैम, जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्रमंडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है और ये जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में। और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था। और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेजोन प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
जानिए इस वीडियो के माध्यम से दंगल फिल्म की रिव्यू और हिंदी में कहानी और आप फिल्म को कहां पर देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ आप बने रहिए, हम आप लोगों को बताते हैं। आप लोगों को बता दें दंगल एक पिता के सपने और जीत का जो कि साकार होना है और हालांकि कई बार वह बेटियों की जो कि सेहत के लिए जो कि हानिकारक बापू लगता है, मगर वह उन्हें जो कि जो कि ऊंचे मुकाम तक पहुंचकर ही जो कि मानता है। और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बुनावट में ऐसी है कि जब वह बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थिति दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कनें डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ग जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम हैं और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है, जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरा रखा है, जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोलैस को जो कि संपृक्त राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है, जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें, भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रशिक्षित करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज़ होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती हैं, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मैच जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम चैम जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्र मेडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और यह जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था। और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेजॉन प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बनावट में ऐसी है कि जब वो बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थित दर्ज करते हैं। और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कने डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ग जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं। और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरा रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोल्लास को जो कि संपृक्त राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है, जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रसिद्ध करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती है, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार में जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है। और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम, जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम, चैम, जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्र मेडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और ये जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था। और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेज़न प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
जानिए इस वीडियो के माध्यम से दंगल फिल्म की रिव्यू और हिंदी में कहानी और आप फिल्म को कहां पर देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ आप बने रहिए, हम आप लोगों को बताते हैं। आप लोगों को बता दें दंगल एक पिता के सपने और जिद का जो कि साकार होना है और हालांकि कई बार वह बेटियों की जो कि सेहत के लिए जो कि हानिकारक बापू लगता है, मगर वह उन्हें जो कि जो कि ऊंचे मुकाम तक पहुंचकर ही जो कि मानता है। और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बुनावट में ऐसी है कि जब वह बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थिति दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कनें डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ग जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम हैं और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरों रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोलैस को जो कि संपृक्त राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रशिक्षित करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज़ होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती हैं, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मैच जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम चैम जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है।
और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्रमंडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है और यह जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेजोन प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बनावट में ऐसी है कि जब वो बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थित दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कने डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ण जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरा रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोलैस को जो कि संपीड़ित राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपीड़ित इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रसिद्ध करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थाई मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती हैं, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन के जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मान जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम, जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम, चैम, जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्र मेडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और ये जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेज़न प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
जानिए इस वीडियो के माध्यम से दंगल फिल्म की रिव्यू और हिंदी में कहानी और आप फिल्म को कहां पर देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ आप बने रहिए, हम आप लोगों को बताते हैं। आप लोगों को बता दें दंगल एक पिता के सपने और जिद का जो कि साकार होना है और हालांकि कई बार वह बेटियों की जो कि सेहत के लिए जो कि हानिकारक बापू लगता है, मगर वह उन्हें जो कि जो कि ऊंचे मुकाम तक पहुंचकर ही जो कि मानता है। और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बुनावट में ऐसी है कि जब वह बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थिति दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कनें डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ग जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं। और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरों रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जो लैस को जो कि संपृक्त राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्टार सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रशिक्षित करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज़ होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती हैं, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मैच जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम चैम जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्र मेडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और यह जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था। और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेजॉन प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बनावट में ऐसी है कि जब वो बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थित दर्ज करते हैं। और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कने डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ण जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। यही आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं। और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरा रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोल्लास को जो कि संपीड़ित राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है, जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्तर सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रसिद्ध करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती है, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मैच जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम, जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्रीय चैम, चैम, जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्र मेडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और ये जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेजोन प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
जानिए इस वीडियो के माध्यम से दंगल फिल्म की रिव्यू और हिंदी में कहानी और आप फिल्म को कहां पर देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ आप बने रहिए, हम आप लोगों को बताते हैं। आप लोगों को बता दें दंगल एक पिता के सपने और जिद का जो कि साकार होना है और हालांकि कई बार वह बेटियों की जो कि सेहत के लिए जो कि हानिकारक बापू लगता है, मगर वह उन्हें जो कि जो कि ऊंचे मुकाम तक पहुंचकर ही जो कि मानता है। और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बुनावट में ऐसी है कि जब वह बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थिति दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कनें डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ग जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरों रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोलैस को जो कि संपृक्त राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रशिक्षित करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज़ होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती हैं, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मैच जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम चैम जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्रमंडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और यह जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में। और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था। और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेजोन प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बनावट में ऐसी है कि जब वो बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थित दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कने डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ण जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। यही आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं। और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरा रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं। और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोल्लास को जो कि संपीड़ित राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है, जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें, भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रसिद्ध करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती है, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मान जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम, जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम, चैम, जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है।
और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्रमंडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्वय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है और ये जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निष्कासित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेज़न प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
जानिए इस वीडियो के माध्यम से दंगल फिल्म की रिव्यू और हिंदी में कहानी और आप फिल्म को कहां पर देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ आप बने रहिए, हम आप लोगों को बताते हैं। आप लोगों को बता दें दंगल एक पिता के सपने और जिद का जो कि साकार होना है और हालांकि कई बार वह बेटियों की जो कि सेहत के लिए जो कि हानिकारक बापू लगता है, मगर वह उन्हें जो कि जो कि ऊंचे मुकाम तक पहुंचकर ही जो कि मानता है। और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बुनावट में ऐसी है कि जब वह बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थिति दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कनें डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ण जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरों रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोलैस को जो कि संपृक्त राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है, जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संप्रत इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रशिक्षित करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज़ होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती हैं, जहां वो लड़कों को हराती हैं।
और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मैच जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम चैम जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्र मेडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और यह जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेजोन प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बनावट में ऐसी है कि जब वो बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थित दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धड़कनें धड़कनें डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ण जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्के के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं। और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरा रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोल्लास को जो कि संपृक्त राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रशिक्षित करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती हैं, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन के जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मान जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम, जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम, चैम, जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्र मेडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और ये जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में। और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था। और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेज़न प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
जानिए इस वीडियो के माध्यम से दंगल फिल्म की रिव्यू और हिंदी में कहानी और आप फिल्म को कहां पर देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ आप बने रहिए, हम आप लोगों को बताते हैं। आप लोगों को बता दें दंगल एक पिता के सपने और जीत का जो कि साकार होना है और हालांकि कई बार वह बेटियों की जो कि सेहत के लिए जो कि हानिकारक बापू लगता है, मगर वह उन्हें जो कि जो कि ऊंचे मुकाम तक पहुंचकर ही जो कि मानता है। और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बुनावट में ऐसी है कि जब वह बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थिति दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कनें डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ग जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम हैं और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं। और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरा रखा है, जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जो लैस को जो कि संपृक्त राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है, जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्तर सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रसिद्ध करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज़ होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती हैं, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मैच जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम चैम जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्र मेडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और यह जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेजॉन प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बनावट में ऐसी है कि जब वो बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थित दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कने डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ग जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्के के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। यही आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं। और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरों रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोल्लास को जो कि संपीड़ित राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रशिक्षित करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती है, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मैच जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम, जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम, चैम, जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्रमंडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और ये जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में। और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था। और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेजोन प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
जानिए इस वीडियो के माध्यम से दंगल फिल्म की रिव्यू और हिंदी में कहानी और आप फिल्म को कहां पर देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ आप बने रहिए, हम आप लोगों को बताते हैं। आप लोगों को बता दें दंगल एक पिता के सपने और जीत का जो कि साकार होना है और हालांकि कई बार वह बेटियों की जो कि सेहत के लिए जो कि हानिकारक बापू लगता है, मगर वह उन्हें जो कि जो कि ऊंचे मुकाम तक पहुंचकर ही जो कि मानता है। और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बुनावट में ऐसी है कि जब वह बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थिति दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कनें डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ग जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम हैं और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरों रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोलैस को जो कि संपृक्त राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है, जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्तर सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रशिक्षित करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज़ होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती हैं, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मैच जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम चैम जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्र मेडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और यह जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेजॉन प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बनावट में ऐसी है कि जब वो बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थित दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कने डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ग जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरा रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोल्लास को जो कि संपीड़ित राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रसिद्ध करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती है, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार में जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम, जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम, चैम, जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्र मेडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और ये जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था। और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेज़न प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
जानिए इस वीडियो के माध्यम से दंगल फिल्म की रिव्यू और हिंदी में कहानी और आप फिल्म को कहां पर देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ आप बने रहिए, हम आप लोगों को बताते हैं। आप लोगों को बता दें दंगल एक पिता के सपने और जिद का जो कि साकार होना है और हालांकि कई बार वह बेटियों की जो कि सेहत के लिए जो कि हानिकारक बापू लगता है, मगर वह उन्हें जो कि जो कि ऊंचे मुकाम तक पहुंचकर ही जो कि मानता है। और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बुनावट में ऐसी है कि जब वह बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थिति दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कनें डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ग जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम हैं और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरों रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोलैस को जो कि संपृक्त राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपृक्त इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें, भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रशिक्षित करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज़ होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती हैं, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मैच जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम चैम जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है।
और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्रमंडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है और यह जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेजॉन प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बनावट में ऐसी है कि जब वो बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थित दर्ज करते हैं। और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है। ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कने डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ण जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरा रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोलैस को जो कि संपीड़ित राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संपीड़ित इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रसिद्ध करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती हैं, जहां वो लड़कों को हराती हैं।
और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन के जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मान जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम, जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम, चैम, जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्र मेडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और ये जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेज़न प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।
जानिए इस वीडियो के माध्यम से दंगल फिल्म की रिव्यू और हिंदी में कहानी और आप फिल्म को कहां पर देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ आप बने रहिए, हम आप लोगों को बताते हैं। आप लोगों को बता दें दंगल एक पिता के सपने और जिद का जो कि साकार होना है और हालांकि कई बार वह बेटियों की जो कि सेहत के लिए जो कि हानिकारक बापू लगता है, मगर वह उन्हें जो कि जो कि ऊंचे मुकाम तक पहुंचकर ही जो कि मानता है। और आमिर शानदार परफॉर्मेंस के साथ जो कि कहानी की जो कि बुनावट में ऐसी है कि जब वह बड़े पर्दे पर नहीं होते हैं तब भी वह आदर्श जो कि उपस्थिति दर्ज करते हैं और उनके जैसा अभिनेता सितारा बॉलीवुड में दूसरा नहीं है। और पिता की चिंता, परेशानी और नाकामी और सफलता सब उनके चेहरे पर साफ आते हैं। दंगल अपनी मिट्टी की फिल्म है ऐसी फिल्में हैं कि बॉलीवुड की धकने धड़कनें डूबने से बचा सकती है। और गीता की भूमिका में जो कि फातिमा जो कि उपस्थिति दर्ज करती है और बबीता बनी सानिया की भी पीछे नहीं रहती है। और जो कि साक्षी जो कि तावर छोटी मगर जो कि उल्लेखनीय भूमिका में है। और नितेश तिवारी की कहानी शादी और निर्देशक कशा है और संगीत में थोड़ी कसर बाकी दिखती है और मगर मुख्य भूमिका में जो कि उससे सीधा संबंध नहीं है। वहीं आप लोगों को बता दें दंगल राष्ट्रीय स्तर के पहलवान महावीर जो कि फोगट और उनकी बेटियों गीता और बबीता के जो कि जीवन की घटनाओं से प्रेरित सिनेमा है। और यह बताता है कि कैसे महावीर ने महिलाओं को जो कि चार दीवारी में कैद रखने वाले अपने जो कि समाज की सोच के जो कि विरुद्ध बेटियों को जो कि अंतर्राष्ट्रीय पहलवान बनाया। और गीता फोको गीता फोगट का नाम जो कि तब लोगों को जुबान पर चढ़ा जब उन्होंने दिल्ली में दो हज़ार बारह के जो कि राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जो कि पदक जीता और इन खेलों में स्वर्ग जीतने वाली वह विदेश की पहली महिला पहलवान बनी। और सपना है कि विश्व कुश्ती का जो कि स्वर्ण जो कि पदक एक एक के बाद एक चार बेटियों ने निराश पिता अचानक पाता है कि उसकी बेटियों ने बदतमीजी करने वाले लड़छोरों को खून खूना खून करके पीट दिया है। और तब उसकी जो कि चेतना जागती है कि छोरियां क्या छोरों से कम हैं और वह बेटियों को पहलवान बनाने के लिए जिद ठान लेता है और गांव वालों को हंसी और ठक्की के बीच उन्हें अखाड़े में उतरना है। और दुनिया में हर नई शुरुआत पर हंसने वाला जमाना अंत जिद और जीत को जो कि सलाम करता है और यही होता है। वहीं आप लोगों को बता दें जो कि ना छोरियों छोरों से कम है और ना आमिर एक दूसरे के खान के पीछे हैं। और फिल्म की सीधी रेखा के साथ चलते हैं तो भावनाओं का पारा उस ऊंचाई तक जो कि उठाती है जैसा पैसा वसूलने वाला एहसास जागता है। आप पाते हैं कि दंगल धाकड़ है और नोटबंदी के बाद आपने खुद को सिनेमा से दूसरों रखा है जो बेढ़क जो कि इसे देख सकते हैं और इमोशनल एक्शन फैमिली और ड्रामे से जो कि एक कदम आगे और देशभक्ति के जज्बे तक कहती है। और अंत में जो कि जयोलैस को जो कि संपृक्त राष्ट्रगान की जो कि धुन बजती है जो सीट छोड़कर सावधान के मुद्दा में खड़े होकर तिरंगे को सलाम करते हैं और राष्ट्रवाद को जो कि संप्रत इस दौरान में सफलता का जो कि इससे बेहतर जो कि पैमाना क्या हो सकता है। दंगल की कहानी ऐसे समाज स्थित है जहां स्त्री अपनी भूमिका को स्थान सिद्ध करने का जो कि संघर्ष कर रही है और एक पहलवान पत्नी से बेटे की उम्मीद पाने उसे लगता है और कि बेटी उसका सपना पूरा कर सकती है। वहीं आप लोगों को बता दें भारतीय कुश्ती की पहलवानी शैली में जो कि प्रशासित पूर्व जो कि शौकिया पहलवान महावीर सिंह जो कि फोगट हरियाणा के जो कि बल्ली में रहने वाले राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियन हैं और उनके जो कि औसत भारतीय पिता उन्हें जो कि लाभकारी रोजगार प्राप्त करने के लिए खेल छोड़ने के मजबूर करते हैं और अपने देश के लिए जो कि पदक नहीं जीत पाने से निराश होकर वह जो कि प्रतिज्ञा करते हैं कि उनका जो कि अनजामा बेटा जीतेगा और चार बेटियों होने से निराश होकर वह उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन जब उनकी बेटियां गीता और बबीता जो कि अपमानजनक जो कि टिप्पणियों के जवाब में दो लड़कों को पीटने के बाद घर आती हैं तो उन्हें पहलवान बनने की उनकी क्षमता का एहसास होता है और उन्हें जो कि प्रशिक्षित करना शुरू कर देते हैं और उनके तरीके कठोर लगते हैं और उन्हें सुबह सुबह जो कि भीषण जो कि कसरत करने के लिए मजबूर करते हैं और ज़बरदस्ती उनके बाल कटवा देते हैं और गांव वालों की जो कि आलोचना का जो कि सामना करने के बावजूद वह उन्हें और अपने अस्थायी मिट्टी के जो कि गड्ढे में जो कि प्रशिक्षण देते हैं। और शुरू में लड़कियों अपने पिता के जो कि व्यवहार से नाराज़ होती हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि उन्हें उनके भविष्य के जो कि परवाह है और प्रेरित होकर उन्हें जो कि स्वच्छता से कुश्ती जो कि टूर्नामेंट में भाग लेती हैं, जहां वो लड़कों को हराती हैं। और कुश्ती मैट खरीदने में जो कि असमर्थ महावीर गद्दे का उपयोग करते हैं और उन्हें जो कि प्रतिस्पर्धी योजनाओं के लिए जो कि तैयार करने के लिए जो कि फ्री स्टाइल कुश्ती में जो कि प्रोत्साहित करते हैं। और गीता आगामी जो कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए जो कि जो कि प्रशिक्षण लेने के लिए पटियाला में राष्ट्रीय खेल जो कि अकादमी जाने से पहले राज्य और जो कि राष्ट्र स्तर पर जूनियर और सीनियर चैंपियनशिप जीतती है। दोस्तों वहीं पहुंचने पर गीता दोस्त बन जाती है और अपने कोच प्रमोद कदम के जो कि दबाव में महावीर द्वारा सिखाए गए अनुशासन की जो कि अवहेलना करना शुरू कर देती है, जिससे परीक्षण के तरीके और कुश्ती तकनीकी उसके पिता से पूरी तरह अलग है और इसलिए वह जो कि अंतरराष्ट्रीय जो कि स्तर पर हार मैच जाती है। और अपने घर आने के बाद जो कि दौरान वह जो कि अहंकारी तरीके से जो कि उसका मजाक उड़ाने के बाद एक जो कि भयंकर मुकाबले में थके हुए महावीर को हरा देती है और बबीता जो कि उसकी गलती की याद दिलाती है और कहती है कि उसे महावीर का सम जो कि सम्मान करना चाहिए। और उसके तुरंत बाद बबीता राष्ट्र चैम चैम जो कि चैंपियनशिप जीत जाती है और गीता के साथ जो कि अकादमी चली जाती है। और दोनों बहनों के बीच एक भावनात्मक बातचीत के बाद जिसमें बबीता उसे प्रोत्साहित करती है और गीता जो कि आंसुओं के साथ जो कि महावीर के साथ जो कि शांति बनाती है। राष्ट्र मेडल खेलने से पहले प्रमोद गीता को जो कि उसके जो कि समन्याय पचपन किलोग्राम के जो कि बजाय इक्यावन किलोग्राम भाग वर्ग के जो कि प्रतिस्पर्धा करने के लिए मजबूर करता है। और यह जानने पर चिढ़कर महावीर अपने भतीजे ओमकार के साथ जो कि पटियाला जाता है और लड़कियों को गुप्त रूप से जो कि कोचिंग देना शुरू कर देते हैं। और इसमें जो कि जानने और महावीर के जो कि हस्तक्षेप से क्रोधित होकर प्रमोद लड़कियों को जो कि निश्चित करना शुरू कर देता है। दोस्तों ऐसी कहानी जो कि हमें देखने को मिली है। दोस्तों आप लोगों को बता दें ये फिल्म आई थी दो हज़ार सोलह में। और फिल्म का बजट भी जो कि बहुत सत्तर करोड़ रुपए के आसपास था। और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो कि इस फिल्म ने जो कि दो हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फिल्म ने कमाए थे। और इस फिल्म के डायरेक्टर थे नितेश तिवारी और इस फिल्म को भी उन्होंने ही लिखा था। दोस्तों अगर आप लोगों को फिल्म देखना है तो आप लोग जो कि इस फिल्म को अमेजॉन प्राइम वीडियो पर जाकर आप बड़े आसानी तरीके से फिल्म को देख सकते हैं।